हेलो दोस्तों, GHATANA CHAKRA आधुनिक भारत पूर्वावलोकन में आप लोगों का स्वागत है। आइए देखते हैं भारत से बाहर क्रांतिकारी गतिविधियों से संबंधित जितने क्वेश्चंस एग्जाम्स में I S P में पूछे जा चुके हैं, आइए देखते हैं। ये फोर्टीनथ वीडियो है, थर्ड तेरह वीडियो अपलोड हो चुका है। अगर आप प्लेलिस्ट में देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं प्लेलिस्ट में वीडियो जाके। आइए वन बाई वन देखते हैं। लंदन में इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो ये श्यामजी कृष्ण वर्मा ने लंदन में। देखिए इससे संबंधित क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना किसने किया था? श्यामजी कृष्ण वर्मा ने। कहाँ पे किया था? लंदन में। Indian home Indian home rule society की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 1905 में। किस वर्ष हुई थी? 1905 में। अब इसमें देखिए, इसमें चार, चार ऑप्शंस दिए गए थे। तो इसमें पूछा था कि इसमें से कौन व्यक्ति, ऐसे व्यक्ति हैं जो गदर पार्टी के गठन से संबंधित है। तो देखिए, बी डी सावरकर, रास बिहारी बोस, मदन लाल ढिंगरा और लाला हरदयाल, ये गदर पार्टी से संबंधित कौन थे? तो लाला हरदयाल थे, ये जो गदर पार्टी से संबंधित थे। और गदर पार्टी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 1913 में। 1913 में गदर पार्टी की स्थापना हुई थी। आइए अगला देखते हैं, गदर आंदोलन की स्थापना किसने की थी? ये थी सोहन सिंह भाकना। गदर आंदोलन की स्थापना किसने किया? सोहन सिंह भाकना। और गदर पार्टी का पहला सभापति कौन था? सोहन सिंह भाकना। गदर पार्टी, गदर आंदोलन की स्थापना किसने? सोहन सिंह भाकना। और गदर पार्टी का पहला सभापति सोहन सिंह भाकना। आइए अगला देखते हैं, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान सक्रिय होने वाले गदर क्रांतिकारियों का आधार स्थल कहाँ था? ये था पश्चिमी अमेरिका। कौन सा स्थल था? पश्चिमी अमेरिका। आइए अगला देखते हैं, गदर पार्टी की स्थापना कहाँ, किस दे, किस देश में हुआ था? ये संयुक्त राज्य अमेरिका में। सैन फ्रांसिस्को था, सैन फ्रांसिस्को स्थान था संयुक्त राज्य अमेरिका में, वहाँ पे जो है गदर पार्टी की स्थापना हुई थी। आइए अगला देखते हैं, गदर क्या था? देखिए गदर जो है भारतीय क्रांतिकारियों का एक संगठन था जिसका मुख्यालय जो है, जिसका मुख्यालय कहाँ था? गदर का मुख्यालय, गदर पार्टी का सैन फ्रांसिस्को, और ये भारतीयों का एक क्रांतिकारी संघ था। आइए अगला देखते हैं। अच्छा, गदर क्रांति छिड़ने का एक महत्वपूर्ण कारण क्या था? गदर क्रांति छिड़ने का महत्वपूर्ण कारण है प्रथम महायुद्ध का शुरू होना, मतलब प्रथम विश्व युद्ध का शुरू होना ही गदर क्रांति का कारण था। अगला देखते हैं, देखिए वह व्यक्ति जिसने विदेश में गणतंत्रात्मक सरकार की स्थापना की थी, तो कौन थी? ये महेंद्र वर्मा, महेंद्र प्रताप, महेंद्र वर्मा नहीं, महेंद्र प्रताप।
वह व्यक्ति जिसने विदेश में गणतंत्रात्मक सरकार की संस्थापना की थी तो कौन थे? महेंद्र प्रताप, राजा महेंद्र प्रताप। अगला क्वेश्चन देखिए, वह स्थान जहाँ प्रथम महायुद्ध के दौरान भारत की एक अनंतिम सरकार बनी थी, भारत की एक अनंतिम सरकार बनी थी जिसके प्रेसिडेंट राजा महेंद्र प्रताप थे, तो ये कहाँ बनी थी? अफगानिस्तान में। कहाँ बनी थी? अफगानिस्तान में। आइए अगला देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारतीय क्रांति की माँ किसे कहा जाता है? भिकाजी रुस्तम कामा को। भिकाजी रुस्तम कामा को जो है भारतीय क्रांतिकारी की माँ कहा जाता है। और अगला देखते हैं, भिकाजी कामा से संबंधित तथ्य। भिकाजी कामा से इसमें चार स्टेटमेंट दिए गए थे, जिसमें जो सही है वही है। देखिए भिकाजी कामा क्या थी? ये दादा भाई नौरोजी की निजी सचिव थी। भिकाजी कामा जो है दादा भाई नौरोजी की निजी सचिव थी। और मैडम कामा के माता पिता क्या थे? पारसी थे। मैडम कामा के माता पिता क्या थे? पारसी थे। अब अगला है देखिए, वह महिला जिसने भारतीय तिरंगा सबसे पहले फहराया था, तो ये कौन थी? भिकाजी कामा। भिकाजी कामा ने भारतीय तिरंगा सबसे पहले फहराया था। और ये जो है मैडम भिकामा, भिकामा ने 1907 में प्रथम तिरंगा ध्वज फहराया था। कहाँ फहराया था? स्टुटगार्ट में। स्टुटगार्ट में जो है 1907 में प्रथम तिरंगा ध्वज फहराया था मैडम कामा ने। आइए अगला देखते हैं, वह व्यक्ति, वे व्यक्ति कौन से थे जिसे इंग्लैंड में अंग्रेज अधिकारियों की हत्या के आरोप में फांसी दी गई थी? तो ये मदन लाल ढिंगरा और उधम सिंह, ये दोनों जो है अंग्रेज अधिकारियों की हत्या के आरोपी थे, इनको जो है लंदन में फांसी दी गई थी। आइए अगला देखते हैं, इनमें बताना है इन तीनों में, इन चारों में क्या समानता थी। देखिए मैडम भिकाजी कामा, एम बरकतुल्ला और बी बी एस अय्यर और एम एन राय, इनमें क्या समानता थी? देखिए ये प्रमुख क्रांतिकारी थे जो स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान, जब स्वतंत्रता आंदोलन चल रहा था भारत में, उसी के पैरेलल, उसी के समानांतर जो है विदेश में रहकर इस, इस आंदोलन के लिए लोगों को एकजुट कर रहे थे। तो देखिए क्या थे इन समानता के प्रमुख क्रांतिकारी थे और स्वतंत्रता आंदोलन की अवधि में भारत से बाहर विविध देशों में काम कर रहे थे। तो कौन-कौन थे? Madam Bhikaji Cama, M Barkatullah, B B S Iyer और एम एन राय। ये भारतीय क्रांतिकारी थे और जो स्वतंत्रता आंदोलन की अवधि में भारत से बाहर रहकर विभिन्न देशों में काम कर रहे थे। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए कामागाटा मारू, कामागाटा मारू क्या था? ये कनाडा की यात्रा पर निकला एक जलपोत था। कामागाटा मारू क्या था? कनाडा की यात्रा पर निकला एक जलपोत था। अब देखिए इन चारों में बताना है कि कामागाटा मारू से घटना से संबंधित कौन था। देखिए सरदार अजीत सिंह, बाबा गुरदीप सिंह, बी डी सावरकर और सरदार भगत सिंह। देखिए इसमें तो बाबा गुरदीप सिंह यही जो है संबंधित थे कामागाटा मारू घटना से। अगला देखिए, इंडिपेंडेंस लीग, इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना किसने की थी? रास बिहारी बोस ने। इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना किसने की थी? रास बिहारी बोस ने। अगर आप लोगों को वीडियो में कोई दिक्कत महसूस हो रही है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, इसे अगले वीडियो में सुधार करके लाया जाएगा। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।